काशी के समीप स्थित सारनाथ के सारंगनाथ मंदिर में सावन के दूसरे सोमवार पर जलाभिषेक के लिए श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ी। मान्यता है कि सावन में सारंगनाथ के दर्शन पूजन और जलाभिषेक से उतना ही पुण्य मिलता है जितना काशी विश्वनाथ मंदिर में। भगवान श्रद्धालुओं की मनोकामनाओं की पूर्ति के साथ ही चर्म रोग से मुक्ति देते हैं। काशी में भगवान शिव के कई रूप मौजूद हैं, लेकिन सबसे खास है भगवान बुद्ध की उपदेश स्थली के करीब स्थित सारंगनाथ मंदिर। कहा जाता है कि सावन में यदि एक बार सारंगनाथ के दर्शन हो जाएं तो काशी विश्वनाथ के दर्शन के बराबर पुण्य फल प्राप्त होता है। कहते हैं कि सारंगनाथ के नाम पर ही इस क्षेत्र का नाम सारनाथ पड़ा। पहले इस क्षेत्र को ऋषिपतन मृगदाव कहते थे। इस मंदिर में एक साथ मौजूद हैं दो शिवलिंग, एक छोटा तो एक बड़ा। एक तो सोमनाथ के रूप में स्वयं महादेव तो दूसरे उनके साले सारंगनाथ हैं।
सावन में ऐसा मान्यता है कि भोलेनाथ अपने ससुराल में सावन में आते हैं, ऐसा पुराणों में मान्यता है। इसलिए यहाँ अधिक से अधिक लोग दर्शन पूजा करने आ रहे हैं। इसी क्रम में हम सब लोग लाखों की संख्या में यहाँ आज दर्शन पूजा हो रहा है।
पूरी दुनिया में ऐसी मंदिर नहीं है जहाँ दो शिवलिंग स्थापित हो।
ये सारंगनाथ ही एक ऐसा मंदिर है जहाँ दो शिवलिंग स्थापित है।
एक मान्यता श्री सारंगनाथ जी की ये है कि इन पे गोंद अलग से चढ़ता है। लोग मन्नत मानते हैं, जब चर्म रोग ठीक हो जाता है तो बाबा पे गोंद चढ़ाते हैं। चर्म रोग कौन सा भी हो, बाबा के यहाँ मन्नत मानने से ठीक हो जाता है। ये बाबा विश्वनाथ जी ने वरदान दिया था अपने साले श्री सारंगनाथ जी को।